चलिए आज हम कटिहार लोकसभा क्षेत्र की बात करेंगे कि आखिर 2024 में यहां से मजबूत उम्मीदवार कौन होगा कटिहार लोकसभा क्षेत्र से, और ये सीट किस पार्टी के पाले में जाएगा और वो पार्टी किसे अपना उम्मीदवार बनाएगी। उसी कटिहार लोकसभा क्षेत्र की हम बात करेंगे कि आखिर यहां से 2024 में मजबूत उम्मीदवार कौन होगा। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कटिहार लोकसभा क्षेत्र के इतिहास के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इक्यानवे में मोहम्मद यूनुस सलीम जो है वो जनता दल से चुनकर सांसद बनते हैं। उन्नीस सौ छियानवे में तारिक अनवर जो है वो कांग्रेस पार्टी से सांसद बनते हैं। उन्नीस सौ अंठानवे में जब उपचुनाव होता है, केंद्र की सत्ता में परिवर्तन होता है तो फिर उपचुनाव होता है, तो उस समय तारिक अनवर ही कांग्रेस पार्टी से सांसद बनते हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में निखिल कुमार चौधरी भारतीय जनता पार्टी से यहां से सांसद बनते हैं। दो हज़ार चार में निखिल कुमार चौधरी ही जीतते हैं। दो हज़ार नौ में निखिल कुमार चौधरी फिर से जीतते हैं, लेकिन दो हज़ार चौदह में जब मोदी लहर चलता है उस समय निखिल कुमार चौधरी चुनाव हार जाते हैं और तारिक अनवर चुनाव जीत जाते हैं। लेकिन इस बार तारिक अनवर का पार्टी बदल जाता है, इस बार एनसीपी हो जाता है। जी हाँ, एनसीपी से वो चुनाव लड़ते हैं और दो हज़ार चौदह में कटिहार से वो जीत जाते हैं। दो हज़ार उन्नीस में जेडीयू जब एनडीए का हिस्सा रहती है दो हज़ार उन्नीस में, तो ये सीट जो है वो जेडीयू के पाले में चला जाता है और दुलाल चंद्र जो है गोस्वामी यहाँ से सांसद बनते हैं। ये तो इतिहास हो गया। और अब आते हैं कि दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस में किसे कितना वोट मिला। दो हज़ार चौदह में तारिक अनवर को वोट मिला चार लाख इकतीस हजार दो सौ बानवे वोट। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी से निखिल कुमार चौधरी को वोट मिला तीन लाख सोलह हजार पाँच सौ बावन वोट, यानी कि एक लाख चौदह हजार सात सौ चालीस वोटों से वो चुनाव हार गए थे। और दो हज़ार उन्नीस में दुलाल चंद्र गोस्वामी को वोट मिला पाँच लाख उनसठ हजार चार सौ तेईस वोट। वहीं कांग्रेस से चुनाव लड़े तारिक अनवर, यानी पहले कांग्रेस ने टिकट नहीं दिया दो हज़ार चौदह में, तो वो चले गए एनसीपी में, एनसीपी से जाकर चुनाव लड़ लिया। और उसके बाद फिर जब एनसीपी से इनको टिकट नहीं मिला तो ये फिर कांग्रेस में आ गए और कांग्रेस से आकर चुनाव लड़े तारिक अनवर। इन्हें वोट मिला पाँच लाख दो हज़ार दो सौ बीस वोट, यानी कि सत्तावन हज़ार दो सौ तीन वोटों से वो चुनाव हार गए। और अब आते हैं कि आखिर ये सीट जो है किस पार्टी के पाले में जाएगा और वो पार्टी किससे अपना उम्मीदवार बनाएगी। पहले तो हम बात करेंगे इंडिया गठबंधन की, क्योंकि वहाँ के मौजूदा सांसद जो है वो जेडीयू से और जेडीयू इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। तो अभी हम कटिहार लोकसभा क्षेत्र की बात कर रहे हैं कि दो हज़ार चौबीस में वहाँ से मजबूत उम्मीदवार कौन होगा। मौजूदा सांसद वहाँ के दुलाल चंद्र गोस्वामी हैं, ये बहुत मजबूत उम्मीदवार हैं।
जेडीयू से इन्होंने पर्चा भरा, जीत कर दिल्ली पहुंचे और अभी अपनी दावेदारी मजबूत इन्होंने बनाई है। लेकिन कांग्रेस का मानना है कि कटिहार लोकसभा क्षेत्र जो है वो हम लोगों का गढ़ रहा है, हम वहां से चुनाव लड़ेंगे। और ऐसे में अगर कांग्रेस वहां से चुनाव लड़ती है तो कांग्रेस अपना उम्मीदवार बनाएगी तारिक अनवर को। तारिक अनवर जो कि लगातार वहां से सांसद रहे हैं, 1980 से अगर बात करें तो 1980 में भी ये पहली बार वहां से सांसद बने थे कांग्रेस के टिकट पर। तो ये प्रयास करेंगे कि ये सीट जो है वो कांग्रेस के पाले में जाए और कांग्रेस इनको अपना उम्मीदवार बनाए। जेडीयू और कांग्रेस में ही पेच फंसेगा और कोई इंडिया गठबंधन का इसमें नहीं आएगा कि हमें दे दीजिए चाहे हमें दे दीजिए, ना आपको राजद आएगा ना भाकपा माले आएगा। जेडीयू और कांग्रेस में पेच फंसेगा। जेडीयू प्रयास करेगा कि ये सीट हमारे पास रहे कटिहार लोकसभा, और कांग्रेस जो है वो प्रयास करेगा कि ये सीट हमारे पास रहे। अब आते हैं कि एनडीए गठबंधन में कि एनडीए गठबंधन से कौन उम्मीदवार होगा। भारतीय जनता पार्टी प्रयास करेगी कि ये सीट हमारे पास ही रहे और निखिल कुमार चौधरी जो हैं वो उम्मीदवार तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि उनकी उम्र जो है वो 77 साल हो चुकी है और 77 साल की उम्र में निखिल कुमार चौधरी को भारतीय जनता पार्टी टिकट नहीं देगी। तो ऐसे में निखिल कुमार चौधरी से वो सलाह ले सकती है कि हम किसे उम्मीदवार बनाएं। निखिल कुमार चौधरी से वो पूछेगी कि आपके नज़र में कोई मजबूत उम्मीदवार हो तो बताइए, उसे उतारा जाएगा, या फिर निखिल कुमार चौधरी के किसी घर के सदस्य को उतारा जाएगा, क्योंकि निखिल कुमार चौधरी का भी दबदबा खूब रहा है। आप देखें तो 2004, 2009 में और 1999 में ये सांसद हैं, मतलब कि 1999, 2004 और 2009 ये लगातार तीन बार वहां से सांसद रहे हैं, तो इनका भी दबदबा बहुत है कटिहार में। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ये प्रयास करेगी कि निखिल कुमार चौधरी से सलाह लिया जाए कि किसे उतारा जाए मैदान में, आप ही सलाह दीजिए। और कहा यह भी जाता है कि निखिल कुमार चौधरी की पहुंच दिल्ली तक है, शीर्ष नेतृत्व से उनकी मुलाकात हमेशा होते रहती है, वो उन तमाम नेताओं से मुलाकात करते रहते हैं। तो ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि ये अपने किसी परिवार के सदस्य को उतार सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी ये देखती है कि अगर उसका कोई नेता बहुत मजबूत है और वो थक गया है, यानी 70 प्लस उसकी उम्र हो गई है, तो फिर उसके बेटे को भारतीय जनता पार्टी राजनीति में लाने का प्रयास करती है। जैसे में अगर आप देख रहे होंगे तो आर के सिन्हा के बेटे जो हैं वो ऋतुराज सिन्हा, वो मैदान में अब आ चुके हैं। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी प्रयास करेगी कि निखिल कुमार चौधरी से सलाह लिया जाए कि किसे मैदान में उतारा जाए। एक नाम और है जो कि लगातार कटिहार का दौरा करता है, उसका नाम पप्पू यादव है। पप्पू यादव लगातार आप कभी भी देखेंगे कि कटिहार में कुछ भी होगा, पप्पू यादव कटिहार में नजर आते हैं। कटिहार में वो अक्सर चले जाते हैं और वो बताते हैं कि ये मेरा बहुत अच्छा क्षेत्र है। और अगर आप कहें तो सीमांचल के इलाकों में पप्पू यादव लगातार दौरा करते रहते हैं। और अब देखने वाली बात यह है कि इनमें से 2024 में मजबूत उम्मीदवार कौन होगा। जहां एक तरफ इंडिया गठबंधन है, इंडिया गठबंधन से अगर हम बात करें तो जेडीयू के पाले में अगर ये सीट रहेगा तो जेडीयू दुलाल चंद्र गोस्वामी को अपना उम्मीदवार बनाएगी, और अगर कांग्रेस के पास चला जाएगा तो तारिक अनवर जो है कांग्रेस से उम्मीदवार बनेंगे। और अगर एनडीए गठबंधन की बात करें तो एनडीए गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी जो है वो निखिल कुमार चौधरी से सलाह करेगी, पूछेगी कि उसे आ, किसे उम्मीदवार उन्हें बनाना है। उनके पास अगर कोई मजबूत उम्मीदवारों की लिस्ट है तो वो बता दे। यहाँ पर यादव और मुसलमान जो है वो मजबूत संख्या में है, वही तय करते हैं कि सांसद किसे बनाया जाए, यानी निर्णायक भूमिका में है। और अब देखने वाली बात यह है कि कौन उम्मीदवार 2024 में कटिहार लोकसभा क्षेत्र से होगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।